नमस्कार, मैं शिमला से राजेश मंडोत्रा, आप Divya Himachaltv देख रहे हैं। आज शाम के छह बज गए हैं। आज दिन भर की अपडेट आपके साथ साझा करेंगे और इस अपडेट में जो एरियर का कल का फॉर्मूला है राज्य सरकार के कर्मचारियों को लेकर जो आ, सरकार ने दिया था, उस फॉर्मूले में क्यों बदलाव हो रहा है और इस फॉर्मूले को लेकर जो कर्मचारी संगठनों ने प्रतिक्रिया व्यक्त की है वो भी आपको आज आपके साथ साझा करने वाली है। सचिवालय की जो कर्मचारी एसोसिएशन है, कन्फेडरेशन पूरी पहले अपने आप चर्चा के बाद ये मुख्यमंत्री से मिले, उसके बाद आ, कुछ हलचल हुई। इस हलचल को आप अगले ऑर्डर में किस तरह से देख पाएंगे वो आज आपको बताएंगे और साथ में ये बताएंगे कि इस एरियर के जो ऑर्डर हैं, खासकर डीए और पेंशन के, डी, डीए का भी और जो पे कमीशन का भी, वो भी आ, उसमें अगर आपको, क्योंकि जो फार्मूला दिया है वो तो बहुत अजीब है, बड़ी इस, बड़े स्तर के लोग, इवन हम लोगों को जो पुराने आईएएस अफसर हैं वो भी पूछ के, फ़ोन करके ये पूछ रहे हैं कि ये किस तरह से बनाया गया, किसने सोचा, किसने इसको उस तरह से देखा कि अगले तैंतीस साल में जो है वो एरियर है वो उस तरह से इस स्पीड से पूरा करना है। और इस सारी व्यवस्था में किन किन कर्मचारी संगठनों ने आज अभी तक प्रतिक्रिया दी है, मैक्सिमम जो है वो अलग अलग तरह के हैं, बिजली बोर्ड के हैं, एजुकेशन के हैं, सचिवालय के हैं। हालांकि जो कुछ बा, बाकी संगठन हैं जिनको जो खुद को बड़ा मानते हैं या बड़ा संगठन जिनका मानते हैं, कुछ उसमें क्योंकि अपनी मजबूरियां रहती हैं, सरकार के खिलाफ बोल भी नहीं पाते, तो अभी तक उनकी प्रतिक्रिया तो नहीं आई थी, लेकिन जितनी प्रतिक्रिया हमारे सामने है उसकी आज आपको बात बताएंगे। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू, सारा जो संकट चल रहा है, राजनीतिक उठापटक चल रही है, उसके बीच आज नेरवा पहुंचे हैं, चौपाल के नेरवा में। वहां से जो उन्होंने भाषण दिया वो लाइव हमने Divya Himachaltv पर आपको दिखाया था, लेकिन मुख्यमंत्री ने एक ऐलान किया है वहां से और वो ऐलान उनके इस्तीफे को लेकर है। आ, वो पूरी बातें आपको बतानी है कि सीएम ने क्यों कहा कि वो लड़ाई लड़ेंगे और इस्तीफा नहीं देंगे। इसी के साथ टूर प्रोग्राम आ गया है हमीरपुर और कांगड़ा जिलों के दौरे का, और इस टूर प्रोग्राम में कौन कौन जो बागी विधायक हैं उनके निशाने पर रहने वाले हैं वो भी आपको बताएंगे। साथ ही बताएंगे कि जो दो, दो बागी विधायक हैं सुधीर शर्मा और देवेंद्र भुट्टो, उनके SDM पटक दिए गए हैं। एक को धर्मशाला से डोडरा क्वार भेजा गया है, दूसरे को बंगाणा से केलोंग भेजा गया है। और इसी तरह से जो आगे अपडेट चल रही है उसके मुताबिक अब राजेंद्र राणा और लखनपाल सीएम के निशाने पे क्यों आने वाले हैं वो बताएंगे आपको।
साथ में विक्रमादित्य सिंह ने दिल्ली से आने के बाद फिर से होटल, जो ललित होटल है पंचकुला में, वहाँ गए। इन कांग्रेस के इन विधायकों से बात की जिनको अब अनसीट कर दिया गया है और इनके साथ वहाँ टाइम बिताने के बाद ये सुबह गडकरी की जो कार्यक्रम है हमीरपुर में, वहाँ आए। लेकिन मुख्य संकेत वो है जो गडकरी के भाषण, गडकरी के कार्यक्रम में विक्रमादित्य सिंह ने भाषण दिया और उस भाषण में कई तरह की जो उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है उसको आप देख सकते हैं। और इसके आगे के जो प्रोग्राम आने वाले हैं उनकी भी हम आपको जानकारी देंगे। इसी तरह से वाटर सेस पर सरकार को बड़ा झटका लगा है। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने राज्य की इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए बिजली बनाने वाले पानी पर सेस लगाया था और himachal हाई कोर्ट ने इसे असंवैधानिक करार देते हुए सेट असाइड कर दिया है। और इसमें भी जो असली बात है समझने की वो ये है कि himachal सरकार के फैसले के खिलाफ जेएसडब्ल्यू कंपनी के लिए अभिषेक मनु सिंघवी कोर्ट में लड़ रहे थे। अभिषेक मनु सिंघवी केस जीत गए हैं, लेकिन सरकार केस हार गई है। और इस केस को हारने के बाद क्या-क्या इंपैक्ट आने वाला है आगे, वो भी आज आपको बताएँगे। साथ में ये बताएँगे कि जो BJP का पैनल फाइनल हो गया है लोकसभा चुनाव के लिए, जो इन्होंने कैंडिडेट उतारने हैं लोकसभा चुनाव में, उसको लेकर स्क्रीनिंग कमेटी की इनकी जो बैठक है वो कल रात हो गई है। उस बैठक की मैं जो चर्चाएँ हैं अब दो सीटों पर पैनल की, वो है कांगड़ा और मंडी की सीट। हमीरपुर और शिमला में बीजेपी पुराने प्रत्याशियों को रिपीट करेगी, ऐसा ज्यादातर संभावना है। हमीरपुर में अनुराग ठाकुर हैं और शिमला में सुरेश कश्यप है। विस्तार से इस खबर की बात करेंगे। साथ में बताएँगे कि रेवेन्यू ने किन दो वर्गों का जो मानदेय है वो बढ़ाया है और इस मानदेय पे आगे क्या जो चीज है वो आने वाली है। 850 स्कूल और कॉलेज, ये, ये स्कूल ऑफ एक्सीलेंस या कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस बढ़ने वाले हैं, इनकी आपको बात करेंगे। अनुराग के साथ आज रोहित शर्मा जो टीम इंडिया के कैप्टन हैं वो और जो कोच हैं राहुल द्रविड़, वो आज बिलासपुर में थे। वो क्या इवेंट था उसकी बात करेंगे। जल शक्ति विभाग में कुछ प्रमोशंस हुई हैं। अब जैसे इंसानों के लिए 108 एम्बुलेंस चलती है, उसी तरह से पशुओं के लिए भी, जो मवेशी हैं उनके लिए भी एम्बुलेंस himachal में दौड़ेगी। कितनी एम्बुलेंस पहले चरण में उतारी जा रही हैं, आज मुख्यमंत्री ने हरी झंडी दिखाई है, वो भी बात करेंगे। साथ में एचपीयू के जो नए कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन कौन होंगे, अलाइड परीक्षा की क्या अपडेट है, ग्रुप इंस्ट्रक्टर की भर्ती आ गई है और जो मौसम की अपडेट है वो क्या रहने वाली है। इन सारी चीज़ों को एक एक करके अब आपके साथ इस बुलेटिन में चर्चा में लेंगे। और जो जैसे कि आप लोगों की कोई क्वेरी होती है, अगर कोई जानकारी ऐसी आप चाहते हैं जिनकी, जिनकी, जिनका शेड्यूल अभी या जिसके बारे में राज्य सरकार से या विभागों से पता करना हो तो आप उसके बारे में भी कमेंट कर सकते हैं। मौसम अलर्ट सबसे पहले, और मौसम जैसा चल रहा है आप देख ही रहे हैं। इस मौसम में अब अभी भी जो बारिश और बर्फबारी के आसार खत्म नहीं हुए हैं। छः और सात को बारिश की संभावना है। सात के बाद आठ और नौ को मौसम साफ रहेगा, लेकिन दस और ग्यारह को ऊंचे क्षेत्रों में फिर से बारिश या बर्फबारी हो सकती है। अभी तक की जो शेड्यूल है वो हमारे सामने यही आया है और इस शेड्यूल के मुताबिक आगे जो प्रक्रिया है वो आगे चलेगी और उसी प्रक्रिया के अनुसार जो चीज़ें हैं वो आगे रहेंगी। अब बात करते हैं जो ग्रुप इंस्ट्रक्टर की भर्ती है उसको लेकर। देखिए, ग्रुप इंस्ट्रक्टर की भर्ती की मैं बात करूं तो जो राज्य चयन आयोग है उसने जो अगली भर्तियों को लेकर जो एक प्रक्रिया रहती है उस प्रक्रिया के अनुसार कदम आगे बढ़ा दिया है और इस प्रक्रिया में ग्रुप इंस्ट्रक्टर के लिए भी जो आवेदन मांग लिए गए हैं और ये आवेदन जो हैं वो अब आपको अवेलेबल होंगे। जो जिस तरह से पहले इन्होंने परीक्षा लेनी है ओटीए की, ओटीए की एग्ज़ाम के बाद ओटीए के लिए जो शेड्यूल था उसके मुताबिक 30 मार्च को ये शेड्यूल दिया गया है, जिसमें इन्होंने परीक्षा लेने को लेकर जो बात कही है। और उसके बाद फिर जो ग्रुप इंस्ट्रक्टर है टेक्निकल एजुकेशन का वो भी आ गई है इसमें भर्ती और इसमें टोटल जो 12 पद हैं वो इसमें भरे जाने हैं। और इसमें जो है जो 6 मार्च 2024 से 26 मार्च 2024 तक राज्य चयन आयोग की वेबसाइट पर इसके लिए आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए जो शेड्यूल है वो जारी हो गया है। इस शेड्यूल के बाद अगली अगर हम बात करें तो वो बात है जो अलाइड परीक्षा की अपडेट की और जो एचपीयू में सीईओ जो एक नए नियुक्त हुए हैं उसकी। देखिए, सबसे पहले अगर अलाइड परीक्षा की अपडेट की बात करें तो जो अलाइड की परीक्षा है वो उसके लिए 27 मार्च तक आवेदन किया जा सकता है लोक सेवा आयोग की तरफ से। विभिन्न परीक्षाओं के लिए आवेदन की तिथि अब 27 मार्च तक बढ़ा दी गई है। आयोग की वेबसाइट से इस बारे में अधिसूचना डाली गई है, उसके बारे में आप जानकारी वहां से ले सकती है, ले सकते हैं। एक्साइज एंड टैक्सेशन विभाग में इंस्पेक्टर के 35 पद, कॉरपोरेशन में जो इंस्पेक्टर ऑडिट के 5 पदों के लिए भी इसी के जरिए परीक्षा होगी। तो ये जो दूसरी अपडेट है जो परीक्षाओं से रिलेटेड है। जहां तक इसके बाद एचपीयू की अगर हम बात करें तो वो जो उनके कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन है उसको लेकर एक फैसला हुआ है एचपीयू में, और जो कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन है उसको लेकर जो डिसीजन है अभी उसमें जो चार्ज है वो सिर्फ चार्ज ही अभी तक दिया गया है और उस चार्ज के अनुसार जो श्यामलाल कौशल हैं, ये प्रोफेसर श्यामलाल कौशल हैं, क्योंकि डॉक्टर जे एस नेगी रिटायर हो गए थे और उसके बाद जो परीक्षा नियंत्रक का कार्यभार है वो कुलपति ने डॉक्टर श्यामलाल कौशल को दिया है। इनको जो है अलग से ये काम देखना होगा और इसी के साथ एक दो पदों को लेकर और भी बदलाव हुए हैं एचपीयू में और उनकी जानकारी कल आप दिव्य हिमाचल में अखबार में विस्तार से ले सकते हैं। अगली बात अगर करें तो वो है जो मवेशियों के लिए भी एम्बुलेंस शुरू हुई है। देखिए, आज मुख्यमंत्री ने अपने आवास से पशुपालन विभाग का ये स्टेप है और उसमें जो ये एम्बुलेंस, मोबाइल एम्बुलेंस हैं, इनको 44 खंडों में ये उपलब्ध होंगी। सात करोड़ के आसपास खर्च किया गया है इनके लिए। और ये जो पशु हैं, टोल फ्री नंबर होगा 1962, जिनके पास भी गाय, भैंस या जो भी पशु बीमार अगर हो तो 1962 पे फ़ोन करके एम्बुलेंस आएगी। जिस तरह से इंसान के लिए 108 एम्बुलेंस के माध्यम से एक प्रक्रिया रहती है। प्रत्येक एम्बुलेंस के साथ एक डॉक्टर होगा, फार्मासिस्ट होगा और जो पशुपालक आपात स्थिति में मदद चाहिए होगी तो वो फिर नज़दीकी जो चिकित्सा केंद्र हैं वहाँ से भी सहायता उपलब्ध करवाई जा सकेगी। सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक किसी भी कार्य दिवस को ये पशु चिकित्सा सेवा उपलब्ध रहेगी। और ये नया प्रयोग है अभी इस वर्तमान व्यवस्था में, क्योंकि मवेशियों के लिए अभी तक ये काम नहीं हो पाया था। अगली बात करें तो वो JSV में प्रोमोशन की बात है और जल शक्ति विभाग में जो प्रमोशन हुई है वो चीफ इंजीनियर की पोस्ट के लिए है। और चीफ इंजीनियर की पोस्ट के लिए जो ये प्रमोशन है, ये कल भी एक ऑर्डर उसके लिए हुआ था वैसे, लेकिन आज जो प्रमोशन ऑर्डर है ये इसमें दो अधिकारियों को बनाया गया है। इसमें देखिए जो chief engineer cum director WSSO हैं, जोगेंद्र इंजीनियर जोगेंद्र चौहान, इनको चीफ इंजीनियर शिमला जोन का कार्यभार दिया गया है। और हेमंत कुमार हैं, ये under order under order of posting थे चीफ इंजीनियर शिमला जोन, इनको chief engineer cum director WSSO लगाया गया है हेमंत इंजीनियर हेमंत कुमार को। ये ऑर्डर आज के हैं, डॉक्टर अमनदीप गर्ग की ओर से किए गए हैं जो प्रेजेंटली सेक्रेटरी देख इसका हैं। और इसके बाद अगली बात है वो है अनुराग के साथ रोहित और द्रविड़। देखिए जो सांसद और केंद्रीय मंत्री हैं अनुराग ठाकुर, वो आज अपने चुनाव क्षेत्र आए थे, बिलासपुर भी थे और वहां पर खेल महाकुंभ, जो सांसद खेल महाकुंभ अनुराग ठाकुर ने एक नई शुरू की हुई है, उसमें ये कार्यक्रम में शामिल हुए। वहां जो जर्सी है वो भी लॉन्च की गई, जो ये महाकुंभ होता है उसकी। जो इंडियन टीम के हेड कोच हैं राहुल द्रविड़, वो भी थे इंडियन टीम के कैप्टन, क्योंकि रोहित शर्मा धर्मशाला नहीं पहुंचे थे तो वो सीधा पहले बिलासपुर आए, बिलासपुर इस कार्यक्रम में शामिल हुए। रोहित शर्मा का ऑटोग्राफ लगाने के लिए लोगों में भीड़ लगी रही। वहां पर एक डेमो जैसा जो होता है उसके अनुसार उन्होंने उन्होंने वहां शॉट्स भी लगाए। और इस कार्यक्रम में बीजेपी के जो विधायक हैं रणधीर शर्मा, सतपाल सिंह सत्ती, वो भी शामिल थे। अनुराग ठाकुर ने इस खेल महाकुंभ के इस कार्यक्रम के जरिए इसको आज लॉन्च किया है। आगे अगर एक 850 स्कूल ऑफ एक्सीलेंस की अगर मैं बात करूं तो ये शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए वर्तमान सरकार ने एक स्टेप लिया था और इस स्टेप के मुताबिक एक दो दिन में ये नोटिफिकेशन होने वाली है। इस नोटिफिकेशन के लिए अब जो चयन हो गया है स्कूलों और कॉलेजों का, जिनको स्कूल ऑफ एक्सीलेंस या कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस में लिया जा रहा है, या उनका जो दायरा है वो इस तरह से उसमें जो उसमें, उस दायरे में इनको लिया जा रहा है, वो भी आपको बताएँगे। और साथ में ये भी बताएँगे कि ये जो स्कूल ऑफ एक्सीलेंस है, इनका जनरली कोटा क्या रहने वाला है। देखिए, अभी तक जो शिक्षा विभाग के रिकॉर्ड के मुताबिक 850 बनेंगे एक्सीलेंस ये सेंटर, और इनमें से 50 कॉलेज होंगे और 800 स्कूल होंगे, तो ये 850 टोटल होंगे। इसमें 500 प्राइमरी स्कूल हैं, 200 सीनियर सेकेंडरी और 100 जो हैं वो हाई स्कूल हैं। और इनके लिए जो व्यवस्था है वो जो एनरोलमेंट, लोकेशन और जो इनके यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, इसके हिसाब से इनका चयन हुआ है। बाद में इनको, इनकी रैंकिंग होगी, अच्छा परफॉर्म करने पे पैसे एक्स्ट्रा मिलेंगे, ग्रांट मिलेगी। और इन स्कूलों में जो एनरोलमेंट है उसको बढ़ाने को लेकर जो कदम है वो सरकार की तरफ से उठाए जाएँगे। ये एक एजुकेशन में एक नया कदम होगा जो गुणवत्ता को लेकर स्टेप उठाए जा रहे हैं उनमें से। रेवेन्यू ने मानदेय बढ़ाया है दो कैटेगरीज का। आज अगर मैं आपको बात कहूं तो ये एडिशनल चीफ सेक्रेटरी रेवेन्यू की तरफ से ऑर्डर है। इसमें जो नंबरदार हैं उनका मानदेय सैंतीस सौ रुपये से बढ़ाकर बयालीस सौ रुपये कर दिया गया है। और जो पटवार सर्कल में जो पार्ट टाइम वर्कर्स और रेवेन्यू चौकीदार हैं उनका जो मानदेय है वो पचपन सौ से बढ़ा के अट्ठावन सौ कर दिया गया है, तीन सौ रुपये की इंक्रीज है। और ये जो दोनों वृद्धियाँ हैं ये पहली अप्रैल से लागू होंगे, पहली अप्रैल 2024 से, नए फाइनेंशियल ईयर से। तो ये दो नई नोटिफिकेशन रेवेन्यू की थी। BJP का पैनल की बात कर लेते हैं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक, आपको याद है कि पूरे देश में लोकसभा चुनाव के लिए सबसे पहले लगभग एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट घोषित कर दी थी। उसमें से एक आसनसोल से जो पवन सिंह को टिकट दिया था उसमें बदलाव होने की उम्मीद है, बाकी टिकट सारे टिक गए थे। और उसके बाद अब दूसरी लिस्ट होने वाली है। केंद्रीय जो इनकी चुनाव समिति है उसने सभी राज्यों को कहा था कि अपना पैनल जल्दी फाइनल करके भेजिए ताकि हम फिर आगे इस पे बात कर सकें। इसी कारण जो स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक कल रात को हुई है, ज्यादातर संभावना यह है कि हमीरपुर में अनुराग ठाकुर ही चुनाव लड़ेंगे और शिमला में भी सुरेश कश्यप ही फाइनल उम्मीदवार हैं। लेकिन कांगड़ा और मंडी में प्रत्याशी नए होंगे। और कांगड़ा में जो अभी कहना इसलिए मुश्किल है क्योंकि सुधीर शर्मा कोर्ट में पिटीशन दायर है कांग्रेस के एमएलए के तौर पर अपनी विधायकी को बचाने के लिए, जो विधानसभा अध्यक्ष ने अनसीट कर दिया है। लेकिन अगर वहां से डिसीजन होता है उसके बाद बीजेपी एक फैसला ले सकती है कांगड़ा में। और कांगड़ा में जो टिकट के दावेदार इनसे पहले थे, चाहे वो आ, उसी लिस्ट में सुधीर शर्मा को भी जोड़ा जा सकता है। वैसे इन दावेदारों में देखिए कांगड़ा में जो आ, कांगड़ा कोऑपरेटिव बैंक के चेयरमैन रहे हैं भारद्वाज जी नूरपुर से, आ, उसके बाद राकेश पठानिया भी एक कैंडिडेट थे, घनश्याम शर्मा पालमपुर से थे, त्रिलोक कपूर पालमपुर से थे, विशाल चौहान और विशाल नेहरिया भी टिकट मांग रहे थे जो बीजेपी में बातचीत चल रही थी। लेकिन इनके साथ अब ये नाम भी जुड़ सकता है सुधीर शर्मा का भी। अभी पार्टी के स्तर पे कुछ कहना संभव है नहीं क्योंकि लीगल पोजीशन अभी डिटरमिन होनी है, उसके बाद पार्टी जो फैसला करेगी वो दिल्ली से होगा। लेकिन himachal से एक और मंडी सीट पर फिर से पैनल में सरप्राइजिंग नाम आया है बिहारी लाल शर्मा का करसोग से, और उनके अलावा ब्रिगेडियर खुशहाल ठाकुर, गोविंद ठाकुर मनाली वाले और महेश्वर सिंह कुल्लू वाले, अजय राणा, ये पैनल में अभी तक नाम है। अभी भी पैनल में ना तो जयराम ठाकुर का नाम है, ना जो कंगना रनौत उनका नाम है, और ना ही कोई और नाम इसमें ऐड किया गया है। लेकिन इसके बाद दिल्ली में तय होगा, और जब दिल्ली में ये मीटिंग होगी तो उसके लिए जयराम ठाकुर भी इस मीटिंग में यहाँ से जा सकते हैं नेता प्रतिपक्ष के तौर पर, क्योंकि नेता प्रतिपक्ष और जो, या फिर आप कहिए प्रदेश अध्यक्ष और जो संगठन के महासचिव होते हैं उनको, उनका फीडबैक भी उसमें लिया जाता है। तो ये एक इनका जो फैसला है स्क्रीनिंग कमेटी के हिसाब से, क्योंकि डिसीजन वहां होना है दिल्ली में, इसीलिए इन नामों के पैनल को भेज दिया गया है। वाटर सेस पर himachal सरकार को बड़ा झटका लगा है, और वाटर सेस में जो झटका लगा है, ये झटका मैं इसलिए कहूंगा क्योंकि वर्तमान सरकार ने राज्य में रेवेन्यू बढ़ाने को लेकर कुछ फैसले लेने की कोशिश की थी, और ये दो तीन फैसले थे जिनको लेकर उम्मीद थी कि कुछ होगा, लेकिन वाटर सेस में हाई कोर्ट ने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया है। ये कह दिया है कि राज्य सरकार के पास इस तरह का कानून बना, एक्ट या रूल बनाने की शक्तियां ही नहीं थी। ये जो भारत के संविधान के अनुच्छेद 246 और 265 की वायलेशन में ये एक्ट बनाया गया था, इसलिए इसको स्टक डाउन किया जा रहा है, सेट असाइड किया जा रहा है। जितना वाटर सेस इकट्ठा हुआ है उसको चार हफ्ते के अंदर जो है उसको वापस लौटाना होगा, लेकिन हालांकि ब्याज बच गया है, नहीं तो ये भी ऑर्डर हो सकता था कि इंटरेस्ट के साथ लौटाना है। और ये जो ऑर्डर है, इस ऑर्डर में बड़ी सारी चीज़ें जो हैं बहुत क्लियर हैं, और जो ऑर्डर में आई हैं चीज़ें वो कुछ चीज़ें हम आपको क्रिटिकल बताना चाहते हैं इसमें। पहली बात ये कि जो अभी हाई कोर्ट का ऑर्डर आया है उसमें ये भी है कि जो नोटिस दिया है इस वाटर सेस कमीशन ने बिजली प्रोजेक्टों को जिनके यहाँ पानी इस्तेमाल होता था बिजली बनाने के लिए, उस नोटिस को सेट असाइड कर दिया है, तो उसका कोई मतलब नहीं रह गया है। राज्य सरकार ने 35 करोड़ के आसपास वाटर सेस इकट्ठा किया था, उसमें सारे लगभग मैक्सिमम प्रोजेक्ट उसमें सरकारी थे, या तो वो पावर कॉरपोरेशन के थे या बिजली बोर्ड के थे या फिर हिम ऊर्जा के जो छोटे प्रोजेक्ट थे वो थे। आ, उनको जब बोल के ये इकट्ठा किया गया था। बड़ी कंपनियों ने, किसी ने इसमें एनटीपीसी, एनएचपीसी, एसजेवीएनएल से लेकर ग्रीन को, जेएसडब्ल्यू या और भी जितनी भी थी, किसी ने इसमें पैसे जमा नहीं करवाए थे। सारी कंपनियां चली गई थी himachal हाई कोर्ट। भारत सरकार ने अपने आप himachal सरकार के अगेंस्ट एक स्टैंड लिया था और भारत सरकार खुद रिप्रेजेंट कर रही थी himachal हाई कोर्ट में। himachal हाई कोर्ट में एडवोकेट जब जब अभिषेक मनु सिंघवी जेएसडब्ल्यू की तरफ से इस केस में पिटीशन नंबर 3130 में उतरे, उसके बाद राज्य सरकार को वाटर सेस कमीशन को मजबूरी में सीनियर एडवोकेट सुप्रीम के दुष्यंत दवे को लाना पड़ा। उनको एक सुनवाई के 34 लाख रुपए दिए गए और वो सुनवाई जो है वो ऑनलाइन उन्होंने दिल्ली से अटेंड की। और ये मजबूरी इसलिए हुई थी राज्य सरकार को क्योंकि भारत सरकार की तरफ से तुषार मेहता खड़े हो गए थे himachal हाई कोर्ट में और जेएसडब्ल्यू की तरफ से अभिषेक मनु सिंघवी आ गए थे। इतना प्रेशर पड़ने के बाद हमें भी अपना एडवोकेट जनरल या स्टेट की जो, जो वकीलों की बैटरी थी उसके बजाय सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट को उतारना पड़ा। 34 लाख वहां खर्च हुए। जो वाटर सेस कमीशन को बनाने में अभी तक 2 करोड़ लग चुके हैं। इस सब के बावजूद हाथ में कुछ नहीं आया है। राज्य सरकार इस पूरे मामले में himachal हाई कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दे सकती है। बाकी सारे मामलों में भी गए हैं, वाइल्ड फ्लावर हॉल में गए हैं, उनमें रिलीफ भी मिला, ग्रीन ट्रिब्यूनल वाले में गए, वहां भी रिलीफ मिला। इस केस में भी मान लीजिए रिलीफ मिल भी जाता है, लेकिन ये स्टैंड नहीं करेगा। वजह यह है कि जब ये वाटर सेस कमीशन या वाटर सेस लगाने का डिसीजन हुआ था, सबसे पहले लॉ डिपार्टमेंट ने ऑब्जेक्शन किया था कि ये जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 288 है उसकी वायलेशन हो जाएगी। इंटर स्टेट रिवर्स में कोई भी ऐसा जो इम्पोजिशन ऑफ टैक्स या इम्पोजिशन ऑफ सेस किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के लिए संभव नहीं है जिसमें वाटर एक स्टेट से दूसरी स्टेट में फ्लो करता है। लेकिन पूरी जजमेंट 100 पेजेस की जजमेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट यह है कि राज्य सरकार ने यह तर्क भी दिए थे कि उत्तराखंड में लगा है, जम्मू कश्मीर में लगा है, तो himachal वाला क्यों अपोज किया जा रहा है। 100 पेज की जजमेंट अभी पढ़नी पड़ेगी, उसके बाद पता लगेगा कि इन तर्कों का क्या हुआ, क्या ये जम्मू कश्मीर में कोर्ट की जुडिशियल स्क्रूटनी में आए थे, नहीं आए थे। उसी तरह से उत्तराखंड में जो दोनों में ऑब्जेक्शन क्या था, क्या हमारे यहां दर ज्यादा थी या सिर्फ और भी इसकी वजह थी, लेकिन ये मामला नहीं टिका है। इसके बाद जो पावर पॉलिसी में अमेंडमेंट हुई थी, पावर पॉलिसी में अमेंडमेंट फ्री पावर से लेकर बाकी सारी चीजों को बढ़ा दिया गया था। लीज जो थी 99 इयर्स को खत्म करके 40 इयर्स पे लिमिट कर दिया गया था। बाद में जब छोटे बिजली प्रोजेक्ट himachal से भागना शुरू हुए या सरेंडर करना शुरू हुए प्रोजेक्ट, तो उसके बाद राज्य सरकार ने हड़बड़ाहट में एक कमेटी बना दी राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी की अध्यक्षता में। वो कमेटी अभी सभी जो ये बिजली प्रोजेक्ट है इनसे बात कर रही है ताकि पावर पॉलिसी में जो अमेंडमेंट का नुकसान हुआ है या जो इन्वेस्टर को लग रहा है कि वो वाइबिलिटी नहीं बची है, तो उसमें भी करेक्शन की जा सके।
उसका पावर पॉलिसी का क्या होगा ये आगे पता चलेगा। इसके बाद अगली बात करने से पहले एक बात आपको बता दें कि जो हम अब सुप्रीम कोर्ट में देखिए, ये संयोग है वैसे himachal के लिए भी, जब वाटर सेस का केस लगा तो अभिषेक मनु सिंघवी और तुषार मेहता दोनों ही एक ही कॉज के लिए himachal हाई कोर्ट में लड़ रहे थे और वो राज्य सरकार के खिलाफ लड़ रहे थे। जब अब सुप्रीम कोर्ट में जैसे कि आज पिटिशन फाइनल हुई, फाइल हुई है, ये इंडिपेंडेंट, ये जो बागी विधायक हैं कांग्रेस के इनकी, तो इसमें मोस्ट लाइकली सिनेरियो ये दिख रहा है कि जो, जो दूसरा पक्ष है, चाहे वो स्पीकर विधानसभा की तरफ से हो या सरकार की तरफ से हो, लेकिन एक तरफ से वहां अभिषेक मनु सिंघवी और दूसरी तरफ से वहां तुषार मेहता भी हो सकते हैं। तो ये यहां जो सेम कॉज के लिए लड़ रहे थे वहां वो दोनों अपोजिट खड़े होंगे। तो ये जो लीगल टर्म में होता है, प्रोफेशनल जो सिस्टम होता है, वैसे जब अभिषेक मनु सिंघवी ने RajySabhaChunav के लिए यहां से नामांकन किया तो बागी जो एमएलए हैं वो तो अब कह ही रहे हैं कि उनको यहां से नहीं करना चाहिए था क्योंकि वो himachal के हितों के खिलाफ हाई कोर्ट में लड़े हैं। लेकिन ये प्रोफेशनल एक कॉज होता है क्योंकि जो बड़े फेसेस होते हैं, जो सीनियर एडवोकेट्स होते हैं, उन्होंने सिर्फ प्रोफेशन के हिसाब से चीज़ों को देखना होता है और जो केस की भी हैं वो मेरिट के हिसाब से उस तरह से लिए जाते हैं। पॉलिटिक्स या गवर्नेंस अलग जगह है, प्रोफेशन अलग जगह है और इस मामले में इन दोनों चीज़ों को मिक्स नहीं किया जा सकता। लेकिन संयोग इस तरह का बन रहा है कि himachal हाई कोर्ट में जो सात थे वो वहां अंगेस्ट हो सकते हैं। अब अगली बात अगर करें तो वो मामला है अब विक्रमादित्य सिंह ने क्या संकेत दिए हैं। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि विक्रमादित्य सिंह जब यहां से गए थे कैबिनेट से उठ के, तो वो पंचकुला के होटल ललित में जो कांग्रेस के छह विधायक हैं, सुधीर शर्मा, राजेंद्र सिंह राणा, देवेंद्र भुट्टो, रवि ठाकुर, इंद्रदत्त लखनपाल और गगरेट वाले चैतन्य शर्मा से मिले। तीन वहां इंडिपेंडेंट और भी हैं, दो बीजेपी के भी हैं, विक्रम ठाकुर और राकेश जम्वाल। सीआरपीएफ की सिक्योरिटी वहां ऐसी है कि इस वक्त अगर बीजेपी के विधायक को भी वहां से निकलना हो, घर में कोई इमरजेंसी हो जाए, काम पड़ जाए, तो वो भी बिना सीआरपीएफ के नहीं निकल सकता, मतलब उनकी परमिशन के बगैर नहीं हिल सकता वहां से। तो वहां पे जाके विक्रमादित्य सिंह मिले, उनसे बात की, रात उनके साथ रहे, उसके बाद सुबह उठकर दिल्ली चले गए। दिल्ली जाने के बाद उदयपुर गए, वापस आके प्रियंका गांधी से मिले, केसी वेणुगोपाल से मिले। आपस में दोनों की क्या बात हुई वो अभी तक नहीं निकली, अलग-अलग तरह से लोग अलग-अलग दावा कर रहे हैं, लेकिन अभी तक भी ऑफिशियली कुछ नहीं निकला। दिल्ली से वो फ्लाइट बुक की हुई थी, फ्लाइट जो है वो चंडीगढ़ के लिए, वो कुछ उसमें टेक्निकल एरर था, उसके बाद शताब्दी से आए और चंडीगढ़ आने के बाद सीधे पंचकूला ललित, होटल ललित चले गए, जब सब इंतजार कर रहे थे कि वो शिमला आएंगे। दो सरकारी गाड़ियां जो हैं वो विक्रमादित्य सिंह के साथ है। जब गए तो बीजेपी हरियाणा की जो बीजेपी सरकार है वहां के ऑफिशियल उनके साथ थे। जब वो आए तो वो दोबारा वहां होटल में गए और जब निकले तो वहां से गडकरी के कार्यक्रम के लिए हमीरपुर निकले। उस होटल से जब निकले तो वहां उन्होंने किसी से कोई बात इस तरह की कही नहीं।
अब दिल्ली में प्रियंका गांधी से क्या बात हुई? जो जब विक्रमादित्य सिंह उदयपुर गए थे उस दिन हमारे से जरूर बात हुई थी, तो उन्होंने कहा था कि डी के शिवा कुमार से जो ऑब्जर्वर थे उनसे मैंने बात की थी, उन्होंने कहा था कि आप जाके बात करो, कोई रास्ता निकलता है तो उसके बाद फिर उनकी रिपोर्ट हाईकमान को दो। बागी विधायक सिर्फ एक शर्त पे वो कह रहे हैं कि वो लीडरशिप चेंज चाहते हैं, बाकी उन्हें कुछ नहीं चाहिए। वो बात कही या कुछ और कही, ये क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन है, वो जो प्रियंका गांधी और उनके बीच में हुई होगी, जो वहां बात हुई वो वापस विक्रमादित्य सिंह ने उन बागी विधायकों को बता दी। अब दो सिनेरियो इसमें है। पहले आप ये बात समझ लीजिए कि जब वहां से वो हमीरपुर आ गए तो हमीरपुर आने के बाद विक्रमादित्य सिंह ने क्या कहा। देखिए, हमीरपुर में उन्होंने कहा कि वो नितिन गडकरी का आभार व्यक्त करते हैं, खुले दिल से उनकी तारीफ करते हैं। मैं वो आदमी नहीं हूं जिसने मदद की उसको भूल जाऊं, दलगत राजनीति से ऊपर उठकर मैं नितिन गडकरी जी की तारीफ करता हूं, क्योंकि इनके पास हम जब भी काम के लिए गए इन्होंने कभी इनकार नहीं किया, ये कहा। और ये भी कहा कि himachal के हित के लिए दलगत राजनीति से ऊपर उठकर ही काम करूंगा, ये बात भी कही। साथ में यह कहा कि अभी तक नितिन गडकरी के मंत्रालय के थ्रू himachal में 4000 करोड़ के काम himachal में हो चुके हैं और नेशनल हाईवे समेत ब्रिज, ब्रिज और लिंक रोड्स का निर्माण भी हो पाया है। कुछ उन्होंने डिमांड्स भी कर दी कि जो, जो सेब वाली सड़क है टिक्कर खमाड़ी वाली, इसके लिए सीआरएफ से पैसा दें, और कुछ चीज़ें जो हैं वो और इसमें फोर लेन हमीरपुर बाईपास का डिज़ाइन बदल जाए, जोगिंदर नगर टनल पर भी बात की है, और जो, जो कहा कि जो शक्तियां himachal को ऊंचाई पर ले जाने के लिए उनके साथ देंगे वह केवल उन्हीं का समर्थन करेंगे। इन सारी बातों को देख के आप कुछ समझें ना समझें, लेकिन इतना जरूर है कि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे बैठे जो व्यक्ति इस्तीफा देने की घोषित घोषणा कर देता है, वो जब भाषण में बोलता है तो भी इमोशनल हो सकता है। लेकिन आज भी लगभग वही स्थिति थी। उसके बाद विक्रमादित्य सिंह ने शिमला आना है, कल रिव्यू मीटिंग है पीडब्ल्यूडी की, और इस रिव्यू मीटिंग के बाद फिर सात तारीख को Cabinet रखी गई है राज्य सरकार की तरफ से। और ये जो Cabinet है, इस Cabinet का क्या अप्रोच रहेगा, Cabinet में क्या होगा, वो एक अलग एस्पेक्ट आपके सामने है। ये हफ्ता भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस हफ्ते की जो हलचल है वो भी इग्नोर करने वाली है नहीं। तो अभी भी जो संकट है, आप कहिए चाहे उथल पुथल है, वो लगभग उसी तरह से रहेगा जैसा कि चल रहा है। अब आप देखिए पूरे सिनेरियो में मसला कहां फंसा है। क्या विक्रमादित्य सिंह मीडिया के सामने ओपन बात क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्या जो प्रियंका गांधी ने मैसेज दिया उसको साझा क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हो सकता है बागियों के साथ बात की हो। एक एक पॉसिबल सिनेरियो ये है कि विक्रमादित्य सिंह अब बीच में स्टक हो गए हैं, क्योंकि एक तरफ जितने लोग निकले, मान लीजिए इन्हें एक्सपेक्ट नहीं था कि अनसीट हो जाएंगे और उसके बाद कोर्ट में लड़ाई लड़नी पड़ेगी, और दूसरी तरफ जो फिगर है अठारह का वो पूरा नहीं हो रहा हो। ये ये जो पॉलिटिकल उसमें चर्चा चल रही है, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। लेकिन फिर भी इसमें जो कुछ पक रहा है वो बाहर आएगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, लेकिन ये चीजें बाहर आएँगी, क्योंकि जो गैप्स हैं, जो दरारें हैं, वो इतनी ज्यादा हैं अब कि वो रिपेयर होने की स्तर पर नहीं है। जो लोग सोशल मीडिया पे इतने एक्टिव हैं, जो हर शाम को टारगेट कर रहे हैं, कभी मुख्यमंत्री को, कभी कांग्रेस पार्टी को, उनके साथ विक्रमादित्य सिंह बार बार बात कर रहे हैं, तो आखिर मजबूरी क्या है? रिकंसिलिएशन तो हो नहीं सकती, आपको अनसीट कर दिया है, जुडिशियल स्क्रूटनी में मामला चला गया है। अब या तो सुप्रीम कोर्ट कुछ कहेगा या फिर सुप्रीम कोर्ट अगर स्पीकर को रेफर बैक कर दे तो फिर वो एक अलग मामला है। इन सारी चीजों को परे रख के अगर हम ये मान लें कि सरकार पे संकट नहीं है, तो फिर जो प्रिविलेज कमेटी है वो सडनली बन के वो प्रिविलेज कमेटी क्यों एक्शन करने जा रही है जिसमें शिकायत खुद स्पीकर की तरफ से दर्ज हो रही है, क्योंकि प्रिविलेज कमेटी का चेयरमैन डिप्टी स्पीकर होते हैं और इसमें जो प्रिविलेज कमेटी में शिकायत है इसमें कुछ एमएलएज के और से स्पीकर का भी नाम बताया जा रहा है, मतलब स्पीकर की तरफ से भी शिकायत बता रही जा रही है, क्योंकि जो बेस था वो वही है कि स्पीकर के चैम्बर में आकर एक तरह से हुड़दंग किया जो आरोप है। उस कमेटी में, क्योंकि अभी तक भी जो नोटिस थे वो इनको मिले नहीं थे, जो 10 दिन में नोटिस देने की बात की थी। कल नेता प्रतिपक्ष ने जो बात कही वो उन्होंने इस आधार पे कही थी कि उनको संपर्क किया था जिन जिन को नोटिस देने हैं। ये भी बताया गया कि बीजेपी विधायक दल ये कह रहा है कि हमारी तरफ से प्रिविलेज कमेटी में जो दो नाम लिए गए हैं, दो नाम विधायक शामिल किए गए, वो डीएस ठाकुर और पूर्ण चंद हैं। डलहौजी से डीएस ठाकुर फर्स्ट टाइमर हैं, पूर्ण चंद जो हैं वो द्रंग से हैं, कौल सिंह को हरा के आए हैं, वो भी फर्स्ट टाइमर हैं, तो इनको लिया गया। और इनकी सिलेक्शन का भी एक बड़ा अच्छा एक फॉर्मूला है ये। और इन सारी चीज़ों के साथ साथ फिर ये जो नोटिस आते हैं तो किस रूल में है वो एक अलग मैटर है। बीजेपी ने कहा है कि वो लीगल एस्पेक्ट को उसको देखेंगे, लेकिन अगर सब कुछ सेटल हो गया होता तो फिर प्रिविलेज तक तो बात जानी नहीं थी, लेकिन वहां तक भी जारी है। अभी बड़ी सारी चीजें और होंगी। एक एफआईआर दर्ज हुई है विधानसभा का जो बूम बैरियर है उसको तोड़ने की, और उस एफआईआर में भी कुछ लोग नामजद होंगे, और उसमें कौन-कौन नामजद होता है वो भी एक एस्पेक्ट है जो हमारे सामने आएगा तो पता चलेगा कि उसका मोटिव क्या है। लेकिन ओवरऑल चीजें जो विक्रमादित्य सिंह को लेकर थी वो मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं निशाने पर राणा और लखनपाल कैसे आएंगे। देखिए, मुख्यमंत्री का टूर प्रोग्राम आ गया है। आज थे वो, पहले बात कर लेते हैं सीएम सुक्खू का जो ऐलान है, क्योंकि एरियर एक अलग एस्पेक्ट है आगे, और एरियर पर बहुत कुछ होने वाला है जिसको लेकर हम बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं कि सीएम सुक्खू ने जो आज ऐलान किया है। देखिए, मुख्यमंत्री आज नेरवा गए थे और इस सारी उठापटक के बीच वो वहां जनसभा को संबोधित करने गए और उन्होंने जो वहां कहा वो आपको सुनना चाहिए। उससे पता लगता है कि सीएम ने यह डिसीजन ले लिया है कि इस लड़ाई को लंबा लड़ना है। सीएम ने यह कहा कि छह लोगों राज्यसभा सांसद के चुनाव में ये नेरवा में जनसभा में कहा। छह लोगों ने क्रॉस वोटिंग की और भाजपा की ओर से बजट ना पढ़ने, बजट ना पारित करने की कोशिश थी। जनता के हित से जुड़ा बजट भाजपा पास नहीं होना देना चाहती थी, इसीलिए ये बड़ा षड्यंत्र रचा गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं इस्तीफा नहीं दूँगा, मैं लड़ाई लड़ना जानता हूँ, लड़ाई करना जानता हूँ। 40 साल के संघर्ष के बाद मुझे मुख्यमंत्री बनने और जनता की सेवा करने का अवसर प्राप्त हुआ है। जो लोग मुझे कमजोर करने की कोशिश करेंगे उसको आप जवाब देंगे, मतलब लोग जवाब देंगे। जो भी मेरी कुर्सी को तोड़ने का प्रयास करेगा उसको जनता मुँह तोड़ जवाब देगी। चौपाल में इंडोर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स खोलने की घोषणा भी की, कुपवी में मिनी सचिवालय बनाने की घोषणा की। तो ये सीएम ने कहा। अब इसके बाद आप देखिए, ये आप देखिए मूड। इसके बाद कल टूर प्रोग्राम जारी हुआ है 6 मार्च, सीधा हमीरपुर का। और हमीरपुर में बस स्टैंड साइट है पक्का भरो में, वहाँ जाएँगे, एनआईटी हेलीपैड पे उतरेंगे और उसके बाद बस स्टैंड हमीरपुर पक्का भरो, type three quarter public works department Hamirpur, type one and two residential accommodation animal husbandry Hamirpur, inauguration रखी है वन स्टॉप सेंटर रकड़ियाल, फिर है district welfare officer Hamirpur, science block government senior secondary school girls Hamirpur, और उसके बाद जो एक दो कार्यक्रम और हैं, और फिर ये अगले दिन है जो ये बनखंडी में बन रहा है चिड़ियाघर उसमें। लेकिन अब देखिए कल पूरी तरह जो निशाना है हमीरपुर जिला में बागियों पर होने वाला है। हमीरपुर जिला जो मुख्यमंत्री का गृह जिला है, यहीं से बगावत की शुरुआत हुई। राजेंद्र राणा, इंद्रदत्त लखनपाल और एक इंडिपेंडेंट एमएलए हमीरपुर के आशीष शर्मा, इन तीनों ने क्रॉस वोटिंग की, तीनों ने दूसरी तरफ वोट डाला। दो के लिए आप बगावत कह सकते हैं जो कांग्रेस पार्टी के हैं, तीसरे इंडिपेंडेंट हैं, उनका कुछ इसमें है नहीं, लेकिन उनके भी पुतले फूकने में वहां मार पिटाई हो गई। तो ये जो कल निशाने पे रहने वाले हैं ये वो बात है। इसी के साथ जो सुधीर और भुट्टो ने जो एसडीएम लगवाए हुए थे उनको पटक दिया गया है। और ये जो पटके गए हैं इनमें अगर मैं बात करूँ तो जो ऑर्डर है आज का आप उसको देख सकते हैं। जहाँ तक जो देखिए मैं एरियर की बात कर रहा था, एरियर का जो मॉडिफिकेशन है वो हो गई और इसको हम अभी जो बात करेंगे उसमें आपको बता भी देंगे। जब अभी एसडीएम जो पटके हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं, धर्मेश कुमार धर्मशाला में एसडीएम थे, इनको धर्मशाला से उठा के भेजा है जी एसडीएम की पोस्ट पर ही डोडरा कवार शिमला। दूसरे हैं मनोज ठाकुर थ्री, ये एसडीएम बंगाणा थे भुट्टो की कंस्टिट्यूंसी कुटलैहड़ में, इनको वहाँ से उठाया और सीधा भेज दिया है जी केलोंग लाहौल स्पीति में और आईटीडीपी में। वो मतलब ये इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम को देखेंगे अब वहाँ पर और प्रोजेक्ट ऑफिसर होंगे उसके, एसडीएम की पोस्ट भी गई और बंगाणा जैसा स्टेशन भी गया। अब इस पॉलिटिकल लड़ाई में अफसरों का क्या काम है, क्या अफसरों की वजह से क्रॉस वोटिंग की, ये आप अलग अलग तर्क दे सकते हैं और इस पे सवाल उठा सकते हैं। लेकिन इनको पटक दिया गया है ट्राइबल में। और इस सारे बगावत के कारण जिनकी किस्मत खुली वो दो लोग हैं, संजीव कुमार, ये पहले एसडीएम डोडरा क्वार थे, इनको डोडरा क्वार से अब धर्मशाला मिल गया, स्मार्ट सिटी धर्मशाला में। और एक सो, सोनू हैं, ये प्रोजेक्ट ऑफिसर आईटीडीपी थे, 2023 बैच के आई एचएएस हैं, फ्रेश हैं बिल्कुल। संजीव कुमार भी देखे 2023 बैच के हैं और इनको भी एसडीएम मिल गया धर्मशाला का। और ये जो धर्मेश हैं 2015 के हैं, मतलब आप ये चेंज हुआ है। और जो सोनू हैं 2023 बैच के हैं, इनको बंगाणा में एसडीएम लगाया गया है। तो ये ओवरऑल चीज़ें हो गई। अब पहले बात, इससे पहले कि जो जो एरियर का ऑर्डर है मैं उसकी बात करूं, पहले आपको बता दें कि आज एरियर के लिए आवाज़ किस किस ने उठाई। देखिए, जो सरकारी महासंघ हो गए हैं उन्होंने तो आवाज़ उठाई नहीं, उन्होंने बात भी नहीं की, उन्होंने मीडिया में बयान भी नहीं दिया। लेकिन जो कर्मचारी की, कर्मचारियों की बात, कर्मचारी हित की बात जिन्होंने की, उनकी बात मैं आज ज़रूर करूंगा। और अभी तक हमारे सामने जो जो चीज़ें आई हैं उसके मुताबिक himachal राजकीय अध्यापक संघ, ये जिन जिसके प्रधान नरेश महाजन हैं, उन्होंने बैठक की, जो ऑनलाइन बैठक हुई उसमें कहा कि शिक्षक संगठनों ने एरियर का फैसला वापस ले सरकार, क्योंकि इससे तो एरियर पे कमीशन का चुकाने में तैंतीस साल लग जाएंगे, ये कर्मचारियों के साथ मजाक है और इस तरह का मजाक पहले कभी नहीं हुआ है। इसके बाद दूसरा, बिजली बोर्ड के जो पेंशनर्स थे उन्होंने डीए का और जो पेंशन का एरियर है उसको कहा कि 1.5 फीसदी प्रतिमाह के दर से तो हमें मंजूर नहीं है। विद्युत परिषद पेंशनर फॉर्म्स ने कहा कि सरकार, पेंशनर फोरम ने कहा कि सरकार इसको पुनर्विचार करे और अगर पुनर्विचार नहीं किया तो इनके जो प्रदेश महासचिव हैं चंद्र सिंह मंडियाल, इन्होंने कहा कि अगर नहीं किया तो पेंशनरों को अपने रिलीफ के लिए कुछ और सोचना होगा। इसके बाद जो हपुटवा है, himachal प्रदेश विश्वविद्यालय शिक्षा कल्याण संघ, इन्होंने, इनके महासचिव हैं जोगिंदर सकलानी, इन्होंने कहा कि जो ये एरियर का ऑर्डर है ये एक तरह से बहुत कंफ्यूजन वाला है, सरकार कर्मचारियों के साथ या जो है उनको परेशानी में डालने वाला है, इसीलिए इस इसको हम एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे और इसको सरकार बदले और इसमें पुनर्विचार किया जाए। इसके बाद भाषाई अध्यापक संघ जो है उनका भी एक प्रेस नोट आया था और उन्होंने भी यही कहा कि ये एरियर का ये फार्मूला हमें मंजूर नहीं है। फिर himachal प्रदेश सचिवालय कर्मचारी महासंघ, इनके महासचिव ज्योति चौहान की तरफ से ये प्रेस नोट आया। वैसे जो इनके अध्यक्ष हैं संजीव शर्मा, इनकी अगुवाई में गीता शर्मा जो इनकी जो महासचिव हैं ज्योति चौहान, निजी सचिव संघ के प्रधान टी आर शर्मा, अमर वर्मा जो चालक संघ के हैं, चतुर्थ श्रेणी के हैं साहिल वर्मा, ये महासंघ की इन्होंने बैठक की। उसके बाद <clears throat> जो है मुख्यमंत्री के जो मीडिया सलाहकार हैं नरेश चौहान, इनकी मध्यस्थता से सीएम से मिले और इन्होंने अधिसूचना को दिखाया कि जी क्या मजाक है, 0.25 हर महीने देंगे, डेढ़ परसेंट होगा, तीन परसेंट पूरे साल में होगा, तो ऐसे तो कैसे चलेगा। तो फिर सीएम ने कहा कि इसमें हम चेंज करेंगे, आप थोड़ा इंतजार करिए, और अमेंडमेंट के लिए कह दिया। जब अमेंडमेंट के लिए कहा तो वो अमेंडमेंट को लेकर अभी ऑर्डर आया है। देखिए, ये principal secretary finance Devesh Kumar की तरफ से है। इसमें यह कहा गया है, withdrawal of government instruction contained in OM number finance such and such, the undersigned is directed to say that government of Himachal Pradesh is pleased to order that the government instruction contained, uh, uh, office memorandum number such and such dated 4/3/2024 कल regarding payment of arrears of pre two, uh, 2016 pensioners, family pensioners, uh, of account of revision of pension and family pension shall be stand withdrawn from the date of issuance. जो इशू किया था उसको विड्रॉ कर लिया गया है। अब ये जिस, अ, मेमोरेंडम की बात कर रहे हैं, ऑफिस मेमोरेंडम की, अगर मैं उसको आपको पढ़ के दिख-, ये है, देखिए, अ, finance pension A three one oblique दो हज़ार इक्कीस पार्ट टू। अब देखिए इसमें नई बात क्या है। अ, बेसिकली जो एरियर कर्मचारियों वाला था वो डिफरेंट है, जो विड्रॉ हुआ वो ये है, अ, एरियर जो फैमिली पेंशनर और पेंशनर के लिए है। और इसमें देखिए किया क्या गया था, इसमें, अ, जो जीरो, जीरो पॉइंट टू फाइव तो है ही, सरकार ने इसको विड्रॉ क्यों किया मैं इसका आपको, अ, एक एग्जाम्पल भी बताता हूं अभी, क्योंकि ये दोनों ही, अ, मैंने ऑर्डर लिए हुए हैं। इसमें पॉइंट नंबर 4 है, in case of government pensioners, family pensioners who have unfortunately died. अब आप इस चीज को देखिए, हम लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कल जो सरकार का ऑर्डर था एरियर को लेकर, उसमें ऐसा लग रहा था कि पूरा एरियर लेने के लिए कर्मचारियों को पहले ये इंश्योर करना पड़ेगा, पड़ना था कि कम से कम वो 30 साल तक जिंदा रहें। पहले, पहली शर्त तो यही थी, क्योंकि अदरवाइज तो ये मिलना ही नहीं था। लेकिन ये पूरा एरियर मिलने की एक ही कंडीशन थी, और वो कंडीशन सिर्फ ये थी कि उसके लिए मरना पड़ेगा। क्योंकि देखिए, in case of government pensioners, family pensioners who have unfortunately died, the entire outstanding amount of, uh, arrears on account of pension oblique family pension shall be paid in lump sum to the nominee. ये लमसम मिल जाना था, लेकिन मिलना था सिर्फ नॉमिनी को, और नॉमिनी को तभी मिलता है जब पेंशनर की डेथ हो जाए। तो ये जो, अ, जो है वो, अ, जो, अ, हो सकता है इस तरह की कंडीशंस के कारण, क्योंकि मुख्यमंत्री के ध्यान में ये बाद में आया जब सचिवालय की जो ये एसोसिएशन है, इन्होंने खुद जाके उनको दिखाया और कहा कि कर्मचारी किस तरह से इसको एजिटेट कर रहे हैं। और उसके बाद फिर मुख्यमंत्री ने इमीडिएटली कहा इनको सेक्रेटरी फाइनेंस को कि इसको विड्रॉ करिए। और इसको विड्रॉ करने के बाद का मतलब यह है कि अब नए सिरे से फार्मूला आएगा और नए सिरे से इसमें नोटिफिकेशन जारी होगी। तो जब ये जो एक तरह से आप कहिए कि सीएम ने इसमें संवेदनशीलता का परिचय भी दिया है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, कई बार होता यह है कि ऑर्डर जाती ऑर्डर जारी करती बार कॉपी पेस्ट भी हो जाता है, कंप्यूटर में पुराने ऑर्डर पड़े होते हैं, उसी को, उसी में फिगर बदले जाते हैं, फिर ऑर्डर जारी कर दिए जाते हैं। लेकिन 0.5 0.25 3 परसेंट और 1.5 परसेंट इस तरह के फार्मूले से एरियर तो कभी मिलना नहीं है। कंप्लीट तो हो ही नहीं पाना था क्योंकि अभी चार परसेंट डीए मिला है, अभी आठ परसेंट और पेंडिंग है, भारत सरकार चार परसेंट और देने वाली है, बारह परसेंट हो जाएगा। जब चार परसेंट का एरियर ही आपको तीन परसेंट के हिसाब से देना है या डेढ़ परसेंट के हिसाब से देना है तो फिर 12 परसेंट के लिए कितना टाइम लगेगा आप खुद समझ सकते हैं। लेकिन कर्मचारियों के इस इस सेंटिमेंट को समझते हुए मुख्यमंत्री ने इसको जब इनके ध्यान में आया तो विड्रॉ करने के लिए कह दिया था और फाइनली विड्रॉ करने के ऑर्डर हो भी गए हैं। आज देखिए बहुत सारे अपडेट्स हमारे सामने थी और इन सारी अपडेट्स को हमने आपके साथ इस बुलेटिन में साझा किया और इसके कारण टाइम भी 40 मिनट के आसपास का हो गया। अभी भी ढाई हज़ार लोग देख रहे हैं, लेकिन इससे ज़्यादा इसको लंबा खींचना ठीक नहीं रहेगा। आपकी अगर कोई कमेंट्स या कोई क्वेरीज हैं तो वो ज़रूर इसी कमेंट बॉक्स में डालें ताकि हम उनको लेके फिर इसके बारे में आगे आपको इसकी जानकारी भी दे सकें और उसकी जो रिप्लाई है वो लेकर उसकी सूचना दे सकें। आप सब लोग लाइव जुड़े, बहुत बहुत शुक्रिया।